हिंद, जय भारत साथियों। साथियों, आज एक खास विषय पे वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, इस वीडियो में बात करने वाला हूं 2024 इलेक्शन के बारे में, और मैं आपके सामने दावे के साथ ये बात कह रहा हूं, भारतीय जनता पार्टी या नरेंद्र मोदी जी अब कुछ भी कर लें, 2024 जीतने वाले नहीं है। उनकी जीत बहुत मुश्किल हो गई है, लगभग नामुमकिन हो गई है। वो कुछ भी कर लें, उन्हें जीत मिलने वाली नहीं है, क्योंकि समस्या ये आई है कि जो उनके खिलाफ वोट शेयर है वो वोट शेयर 20 प्रतिशत से ज्यादा का है। और एक राजनीति के विद्यार्थी के नाते मैं भी ये बात जानता हूं और आप सब जानते हैं, अगर किसी उम्मीदवार, किसी पार्टी, किसी संगठन, किसी नेता के खिलाफ 20 प्रतिशत से ज्यादा वोट शेयर आ जाता है तो उनकी हार निश्चित हो जाती है। यहां गैप 20 प्रतिशत का है, इंडिया वालों का वोट शेयर 60 प्रतिशत से ज्यादा का है और एनडीए के पास 40 प्रतिशत भी वोट शेयर नहीं है, और ये वोट कंसोलिडेट हो रहा है और बहुत सारा भारतीय जनता पार्टी का वोटर टूट रहा है। अब नरेंद्र मोदी जी अपनी सत्ता अगर बचाना चाहते हैं, अब अगर भारतीय जनता पार्टी अपनी सत्ता बचा, बचाना चाहती है तो उनके पास एकमात्र विकल्प यही है कि वो इंडिया वालों में कोई फूट डाले, इंडिया वालों का वोट कंसोलिडेट ना होने दे और अपने वोट को कंसोलिडेट करें, अपने खास वोटर को, अपने कोर वोटर को अपने पास रखें, कहीं ऐसा ना हो ये कोर वोटर उनका खेल बिगाड़ दे। और आज की डेट में मैं अभी सीट वाइज अगर मैं कैलकुलेशन बताऊं आपको, 303 सीटें हैं भारतीय जनता पार्टी के पास इस समय पर। उन 303 सीटों में लगभग 200 से ज्यादा सीटें ऐसी हैं जहां मार्जिन 10, 15, 20 हजार का है, और लोकसभा चुनाव में 10, 15, 20 हजार का मार्जिन कोई ज्यादा मायने नहीं रखता। इस मार्जिन को बहुत आराम से हराया जा सकता है। और जो पार्टियां पहले अलग-अलग चुनाव लड़ रही थी, अगर उनका वोट शेयर ऐड कर दिया जाए तो उनकी लीड 30-40 हजार की बन जाएगी। जो पिछली बार हार रहे थे 10-15 हजार से, अब 40 हजार से जीत जाएंगे। इसका मतलब वो 200 सीटों पर खतरा मंडरा रहा है। तो 200 सीटें तो वो हैं जो वर्तमान परिस्थिति के हिसाब से भारतीय जनता पार्टी लूज करने जा रही है, और बची बाकी 103 सीटें। 103 सीटों में भी अगर भारतीय जनता पार्टी अपने कोर वोटर को अपने पास नहीं संभाल पाई, हर सीट पर मैं जो मैंने कर्जा मुक्ति अभियान के बारे में बताया था, हर लोकसभा में, कोई लोकसभा ऐसी नहीं है, साउथ में हो, नॉर्थ में हो, यूपी में, दिल्ली में, बिहार में, बंगाल में, तो कई लोकसभा ऐसी हैं जहां पर दस-दस हजार परिवार हमारे साथ जुड़ गए हैं और इनमें से 90% व्यापारी लोग हैं। अब दस हजार परिवार का मतलब एक परिवार में चार वोट तो मानते हैं, तो चालीस हजार वोट हो गई। अब ये चालीस हजार वोट व्यापारियों की अगर नरेंद्र मोदी जी से टूट जाएंगी और किसी को भी चली जाएंगी तो अस्सी हजार का डेंट लगेगा। जो राजनीति के समझदार लोग हैं वो इस बात को जानते हैं कि चालीस हजार वोट मेरे से चली जाए तो यानी मेरा चालीस हजार का लॉस, और वो चालीस हजार कहीं और ऐड हो जाए तो उसका चालीस हजार का प्रॉफिट, यानी मुझे अस्सी हजार का गैप बन गया। और जहां पर लीड एक लाख की है, डेढ़ लाख की है, वहां हो सकता है मार्जिन बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार का रह जाए। और अभी तो चुनाव में समय है, अभी आज की डेट में जहाँ पर दस हज़ार परिवार हैं, वहाँ अगर एक लाख परिवार जुड़ गए जो कर्जे के कारण परेशान है, चार लाख वोट टूट गई तो अगर दो लाख, ढाई लाख, तीन लाख का भी मार्जिन था तो मार्जिन समाप्त हो जाएगा, वो सीटें भी हारी जा सकती हैं। आज भारतीय जनता पार्टी बहुत कमज़ोर ज़मीन पर खड़ी हो गई है और अपनी गलतियों के कारण हुई है। व्यापारियों के लिए काम ना करना, व्यापारी आपका कोर वोटर था। पहली बार ऐसा हुआ है, हम सुनते आए थे किसान आत्महत्या करता है, हम सुनते आए थे कर्जे के कारण किसान मरते हैं। पहली बार देश में ऐसा हुआ 2022 में किसानों से ज़्यादा आत्महत्या व्यापारियों ने की। कर्जे के कारण मरने वाले व्यापारियों की संख्या बीस हज़ार पहुँच गई, जो कि किसी भी साल में व्यापारियों की आत्महत्या और कर्जे के कारण किसानों की आत्महत्या से भी बहुत ज़्यादा था। और ये मेरा डाटा नहीं है, ये एनसीआरबी का डाटा है। उधर बेरोजगार परेशान है। बेरोजगार अभी बिहार जा रहे थे, बिहार में नौकरियाँ निकली टीचर की, तो वहाँ उनसे पूछा गया, आप उत्तर प्रदेश से आए, आप अलग अलग राज्यों से आए, भाजपा शासित राज्यों से आए, आप वहाँ क्यों नहीं रोज़गार के लिए अप्लाई करते? उन्होंने कहा, वहाँ तो सिर्फ़ धर्म की बात हो रही है, राजनीति की बात हो रही है, भेदभाव की बात हो रही है, रोज़गार की बात की नहीं जा रही है। और नरेंद्र मोदी जी ने तो कहा था, दो करोड़ लोगों को हर साल रोज़गार देंगे, नौ साल में अट्ठारह करोड़ लोगों को रोज़गार देना था। अट्ठारह करोड़ लोग जिनको नौकरियाँ मिली हैं, उनका डाटा सामने रख दीजिए, वरना जिन्होंने आपको वोट किया था, जो 18 साल 19 साल 20 साल का युवा था उस समय पर 2014 में, आज वो बेरोजगार बैठा है। हर घर में एक पढ़ा लिखा लड़का लड़की बेरोजगार बैठा हुआ है, वो परेशान है, किसी कोई सुनने वाला नहीं है, किसको बोले? घर वाले अलग ताने दे रहे हैं। आप में से जो लोग बेरोजगार हैं वो जानते हैं इस बात को, परिवार भी ताने देता है, घर वाले भी ताने देते हैं, रिश्तेदार भी ताने देते हैं, और खाना भी खाना ऐसे वज़न लगता है, क्यों? क्योंकि रोज़गार नहीं है। और आप अपने आप को दोषी ठहरा रहे हैं, जबकि आपको मालूम है रोज़गार के लिए काम नहीं किया गया, व्यापार ठीक चलता, व्यापारी तरक्की करते तो रोज़गार के नए साधन पैदा होते, व्यक्ति स्वरोजगार कर लेता, लेकिन अपना रोज़गार भी नहीं चल पा रहा। जितने लोग भी जो व्यापारी मुझे सुनने बताएँगे, मेरे साथ कर्जा मुक्ति अभियान में व्यापारी जुड़े हैं, बताते हैं सब पाँच साल के अंदर व्यापार आधा हो गया है, खर्चे डबल हो गए हैं और सरकार सुनने को तैयार नहीं है। अभी किया है दो सौ रुपए सिलेंडर पर आपने आ, कम कर दिया और आपके सारे मंत्री आ गए, राहत दे रहे हैं, राहत दे रहे हैं, राहत दे रहे हैं। अच्छा, जब रेट बढ़ाए गए थे तो आफत दी थी ना, तब क्यों नहीं बोला कि हमने आफत दी है? आज राहत है। आप किसी चीज़ को चार सौ रुपए से बढ़ाकर बारह सौ कर दें और फिर दो सौ कम करके आप हज़ार रुपए में देने लग जाएँ और आप बोले हमने राहत दे दी। राहत नहीं दी है, अभी भी छह सौ रुपए की आफत है। आम व्यापारी से पूछिए, आम नौकरी करने वाले से पूछिए, आम गृहिणी से पूछिए, वो बता देगी घर का बजट कितना बढ़ गया है, कमाई उस अनुपात में नहीं बढ़ रही है, खर्चे बढ़ते जा रहे हैं और कमाई का साधन नहीं बचा। नोटबंदी के बाद, जीएसटी के बाद, लॉकडाउन के कारण व्यापार तबाह हो गए, बर्बाद हो गए, लोगों को कमाई का साधन नहीं बचा है और लोग घुट घुट कर जी रहे हैं और साहूकार लोग परेशान करें हैं। व्यापारियों की बहन बेटियों की इज़्ज़त के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है साहब। अभी मैं राजस्थान से पता चला और ये तो अखबार में भी छपा, राजस्थान में आया, मध्य प्रदेश में आया, महाराष्ट्र में आया। साहूकार क्या कह रहे हैं? साहूकार व्यापारी से कहते हैं आप ब्याज नहीं दे पा रहे, किश्त नहीं दे पा रहे, पैसा नहीं दे पा रहे, आप अपनी बहन को, अपनी बेटी को, अपनी बीवी को भेज दो, हम वसूल लेंगे उनसे।
बताइए, व्यापारियों की हालत ऐसी कर दी गई है, व्यापारियों की घर की बहन बेटियों की इज़्ज़त के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। और जो लोग भी मुझे सुन रहे हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी के समर्थक हो, दिल पर हाथ रख के कहिए, व्यापारियों के साथ ये जो हो रहा है सही है क्या? क्या ऐसे किसी की बहन बेटी की इज़्ज़त के साथ खिलवाड़ होना चाहिए? और खासकर से वो लोग जो सरकार की गलत नीतियों के कारण कर्जे की दल में फंसे है, नोटबंदी के कारण, जीएसटी के कारण, लॉकडाउन के कारण नोटबंदी व्यापारी नहीं करी, जीएसटी व्यापारी ने नहीं लगाया, लॉकडाउन व्यापारी ने नहीं लगाया, और नोटबंदी, जीएसटी, लॉकडाउन के कारण व्यापार तबाह हो गए, लोगों के पास कमाई का साधन नहीं रहा, छोटे छोटे बच्चे हैं, उनसे घर छीना जा रहा है, उनको घर से बाहर निकाला जा रहा है। जिन बच्चों के सर से पिता का साया चला गया, उन बच्चों के सर से छत छीनी जा रही है, उन्हें घर से बेघर किया जा रहा है, इसको व्यापारी स्वीकार नहीं करेगा। आज बहुत बुरी हालत है और मैं भारतीय जनता पार्टी के समर्थकों से कहना चाहता हूँ, आप इस इको चैम्बर से बाहर निकलिए, इस मीडिया से बाहर निकलिए, ये मीडिया आपको डुबो देगा, उसका कोई नुकसान नहीं होगा। वो आज भी चाटुकार है, कल वो दूसरों का चाटुकार बन जाएगा, कल दूसरों की सत्ता आ जाएगी, वो उनके तलवे चाटने लगेगा। आपको बर्बाद करने में सबसे बड़ा योगदान इस मीडिया का होने वाला है, जो आपको सच्चाई नहीं बता रहा, जो ग्राउंड रिपोर्ट आपको नहीं दे रहा। ग्राउंड पर हालत बहुत ज़्यादा खराब है और मैं लिखकर दे सकता हूँ 2024 का चुनाव भारतीय जनता पार्टी कुछ भी कर ले, वर्तमान परिस्थिति में चुनाव जीतने वाले नहीं है। केवल एक ही मार्ग बचा है, जो लोग परेशान है उनकी परेशानी को दूर कर दिया जाए, जो व्यापारी परेशान है उनकी व्यापारियों की परेशानी को दूर किया जाए, जो कर्जे के कारण परेशान है। अभी आठ लाख परिवार हमारे साथ जुड़े हैं, एक व्यापारी परिवार कम से कम सौ परिवारों से टच में रहता है, तो ये आठ लाख नहीं है, ये आठ करोड़ है। और एक व्यापारी अगर चार वोट भी डलवाएगा, सोलह करोड़ वोट खिलाफ डल जाएँगे। मेरा विश्वास करिए, व्यापारी बहुत परेशान है, बहुत दुखी है, किसी से अपनी बात कह नहीं रहा है। है, उसे आपको उससे चंदा भी चाहिए, आपको उससे मदद भी चाहिए, आपको उससे सपोर्ट भी चाहिए। और आज वो क्या कर रहा है, वो हाथ जोड़ के विनती कर रहा है, भाई साहब मुझे कर्जे की दलदल से बाहर निकाल लो, मेरा घर छीन लिया, मेरी गाड़ी छीन ली, मैं बच्चों को फीस नहीं भर पा रहा हूँ, मेरे पास खाने के लिए रोटी नहीं बची है, बैंक मेरा घर कब्जा करना चाह रहा है, बैंक मुझे राहत नहीं दे रहा है, और कोई सुनने वाला नहीं। ऐसे नहीं चलेगा, उनकी मदद करिए, अभी भी समय है, अभी भी समय है, अगर मदद करी गई तो मैं भी साथ दे दूँगा, वो व्यापारी भी साथ दे देंगे और आपका वोट शेयर वापस आपके साथ आ जाएगा और फिर इंडिया वालों से लड़ने के लिए कोई ना कोई रणनीति भी बन जाएगी, रणनीति में सफलता भी मिल जाएगी, वरना वरना कोई साथ नहीं देने वाला आपका। और आप जो छोटे छोटे दलों को बुला रहे हो, आपने दिखा दिया हमारे पास तो अड़तीस दल हैं जी, उनतालीस दल हैं, चालीस दल हैं, अरे जितने भी हैं उनमें से तीस दल ऐसे हैं जिनका एक भी सांसद नहीं है और है भी नहीं और अपने बलबूते जीत भी नहीं सकता है। बीस दल ऐसे हैं जिनका एक विधायक नहीं है और अपने बलबूते जीत भी नहीं सकते। ऐसे क्या फायदा है ऐसे लोगों को इकट्ठा करने का? ऐसे तो जनता को इकट्ठा कर लो, आप तो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी इस समय दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है, और क्या करना था, इससे बड़ी पार्टी बनेंगे क्या? इस समय दुनिया में आपसे बड़ी पार्टी कोई है ही नहीं।
तो फिर अब अब तो जनता के हित में काम कर लो। कब तक धर्म के नाम पर, कब तक जाति के नाम पर, कब तक समाज को बांटते रहोगे और कब तक समाज चुप बैठा रहेगा? अब समाज चुप बैठने वाला नहीं है। और मेरी क्या मांग है? मेरी तो अपने लिए कुछ मांग ही नहीं है। मैं आपका साथ दे दूँगा, मैं उन सारे व्यापारियों से कह दूँगा जो आपका साथ देंगे, जो हमारे साथ जुड़े हैं, वो आठ लाख परिवार और वो आठ करोड़ लोग जिनको वो इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, वो भी आपको सपोर्ट कर देंगे। बस आपको उनकी बात को सुनना पड़ेगा, उनकी समस्याओं को सुनना पड़ेगा, समाधान करना पड़ेगा, वरना भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतने वाली नहीं है। मैं लिखकर दे सकता हूँ, दावे के साथ ये बात कह सकता हूँ, अगर नरेंद्र मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी ने अपने कोर वोटर को नहीं संभाला, उसको राहत नहीं दी, तो वो बहुत बड़ी आफत देने वाला है। 2024 का चुनाव बुरी तरह भारतीय जनता पार्टी हारने वाली है, कोई बचाने वाला नहीं है।